हेलो क्लास, मैं पवन मिश्रा और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जिस philosopher के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, इस philosopher का जो संबंध है वो ब्राज़ील से है। तो हम इनके बारे में जानते हैं। तो इनका जो नाम है पाउलो फ्रेरे। तो आज हम पाउलो फ्रेरे के जीवन दर्शन के बारे में, उनके शिक्षा दर्शन के बारे में आज हम जानेंगे। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आ, जो पाउलो फ्रेरे ने जो शिक्षा को लेकर कही थी, humanizing education is the path through which man and women can become conscious about their presence in the world. कि एक मानवीय शिक्षा वह मार्ग है जिसके माध्यम से पुरुष और महिलाएँ दुनिया में अपनी उपस्थिति के बारे में सचेत हो सकते हैं। तो अपने इस लाइंस के माध्यम से जो पाउलो फ्रेरे कहते हैं कि शिक्षा एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा जो इस दुनिया में जो लोग हैं, स्त्री पुरुष हैं, अपनी उपस्थिति के बारे में, अपने एग्जिस्टेंस के बारे में सचेत हो सकते हैं, जान सकते हैं, उसका एहसास कर सकते हैं। तो इसलिए एजुकेशन है, शिक्षा है हमारे लिए, इसलिए ज़रूरी है। फिर हम पाउलो फ्रेरे के उनके अगर हम बायोग्राफी की बात करें, जीवन के बारे में अगर हम बात करें तो Freire was born on September 19, uh, 1921 in Brazil, कि 19 सितंबर 1921 में ब्राज़ील में इनका जन्म हुआ। He was called father of criticalpedagogy, कि उन्हें आलोचनात्मक शिक्षण का जनक कहा जाता है। आलोचनात्मक शिक्षण की अगर शिक्षा में अगर आलोचना नहीं होगी तो सही चीज़ें हम तक नहीं पहुंच पाएगी। तो शिक्षा में जो खामियां हैं, जो करिकुलम है, जो अलग-अलग चीज़ें हैं, तो इसमें जो आलोचनात्मक जो criticalpedagogy है, इसका फादर हम इनको पाउलो फ्रेरे को कहते हैं। क्योंकि अगर चाहे हम लिटरेचर की बात करें, चाहे एजुकेशन की हम बात करें, अगर उनमें अगर क्रिटिसाइज नहीं अगर होगा, क्रिटिकली एनालिसिस उसमें नहीं होगा, तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि उसमें शुद्धिकरण उसका नहीं होगा। तो he was called father of criticalpedagogy, उन्हें आलोचनात्मक शिक्षण का जनक भी कहा जाता है। His childhood was spent in poverty, so he decided to improve the lives of uh, poor people through education. कि उनका जो जन्म था बहुत गरीबी में भी था, तो इसलिए जब आगे चल के उन्होंने ये फैसला किया कि अपना जीवन जो है वो गरीबों की बेहतरी के लिए वो काम करेंगे। और आगे चलकर इन 1962 जस्ट इन 45 डेज के 45 दिनों के अंदर ही इन्होंने 300 जो शुगर कैन के जो लेबर थे उनको पढ़ना लिखना सिखा दिया।
और लेकिन मिलिट्री रूल्स की वजह से और आ, शायद उस समय इनकी जो सोच थी वो वहाँ के प्रशासन से आ, मेल नहीं खाती होगी तो इसलिए उनको सोलह उन्नीस सौ चौंसठ में 1964 से लेकर 1980 तक 16 साल के एक टाइम के लिए उनको उनके देश से निकाल दिया गया और उनके जो भी सिद्धांत प्रयोग थे सब पर प्रतिबंध लगा दिया गया। He died in 1997 कि उन्नीस सौ संतानवे में हार्ट फेलियर की वजह से उनका निधन हो गया। फिर अगर हम Educationalphilosophy की बात करते हैं पाउलो फ्रेरे के, तो education does not transform the world. उनका मानना था कि जो शिक्षा है वो दुनिया को डायरेक्ट, दुनिया में प्रत्यक्ष रूप से डायरेक्ट दुनिया में चेंज नहीं लाता। एजुकेशन कर, क्या करता है, it change the people and people change the world, कि ये लोगों में परिवर्तन लाती है और वो लोग दुनिया में परिवर्तन लाते हैं। Criticise bankingconceptofeducation की शिक्षा की बैंकिंग अवधारणा की आलोचना की पाउलो फ्रेरे ने। बैंकिंग अवधारणा का मतलब जो परंपरागत शिक्षा थी जिसमें जो शिक्षक था वो ज्ञान को अपने दिमाग में स्टोर करता था और वही ज्ञान वो बच्चों को देता था। तो इस कंसेप्ट में ये समझा जाता था कि बच्चे का दिमाग बिल्कुल खाली है और सारा ज्ञान जिस तरह से बैंक में पैसे होते हैं उसी तरह से शिक्षक के मस्तिष्क में सारा ज्ञान है और वो बच्चों को देता है। तो उन्होंने इस जो परंपरागत जो ये कंसेप्ट था इसकी इन्होंने क्रिटिसाइज किया और reject transmission model of education कि जो शिक्षक अपने मस्तिष्क में, जो बैंक में अपने मस्तिष्क रूपी बैंक में जो ज्ञान रखा, रखता है उसको ट्रांसमिशन मॉडल ऑफ एजुकेशन कि उसको बच्चों तक पहुंचाना, ट्रांस, ट्रांसफ़र करना। तो उन्होंने ये जो ट्रांसफ़र वाला जो सिस्टम था ज्ञान का, इसकी भी आलोचना की। उन्होंने कहा कि बच्चे को अपने ज्ञान का निर्माण खुद करना चाहिए, इसके लिए बच्चों को अवसर दिया जाए ताकि वो शिक्षक के भरोसे ना रहे। तो उन्होंने एक नया जो टेक्निक दी इसको कहा गया प्रमोट प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन, कि उन्होंने समस्या, समस्या आधारित शिक्षा को बढ़ावा दिया। आ, उन्होंने प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन को प्रमोट किया। तो अब देखो ऊपर की जो बैंकिंग कंसेप्ट है, ट्रांसमिशन है, प्रॉब्लम पोजिंग, इसमें क्या है कि शिक्षक बच्चों के सामने एक समस्या को रखता था और बच्चा खुद के एफर्ट से और शिक्षक की सहायता से उस प्रॉब्लम के, उस समस्या के समाधान पर पहुँचता था। तो जो प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन जो ये तकनीक थी इन्होंने जो रखी, इसमें जो प्राइमरी जो रोल है बच्चे का है, बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण अपने कोशिशों से खुद करेगा। और ऊपर की जो, जो टेक्निक है वो टीचर सेंटर्ड है। तो उन्होंने एक नई टेक्निक दी जिसको प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन कहा गया।
एम्स ऑफ एजुकेशन इन्होंने क्या बताया? To transfer the world, sorry, to transform the world, specially the world of oppressed people through education, कि दुनिया को बदलना और विशेष रूप से उन लोगों को जो उत्पीड़न का शिकार हुए हैं, तो उन लोगों को भी शिक्षा के माध्यम से उन लोगों के जीवन में भी परिवर्तन लाना। Achieving personal freedom and social justice through education, कि शिक्षा के माध्यम से व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सामाजिक न्याय को प्राप्त करना। Making people understand themselves and the world around them, कि लोगों को खुद के बारे में समझना है, एजुकेशन ऐसी हो जिससे लोग अपने खुद के बारे में, अपने आसपास की दुनिया के बारे में समझ सकें। उसके बाद इन्होंने बताया क्रिटिकली लिटरेसी की आलोचनात्मक साक्षरता, कि जो भी बच्चों को पढ़ाया जाए, सिखाया जाए, उसका भी, उसकी भी आलोचना होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आलोचना के माध्यम से हमें आ, आ, किसी भी चीज़ की अच्छाई बुराई, मेरिट डीमेरिट्स का पता चल सकता है कि जो वर्तमान समय में जो चीज़ें पढ़ाई जा रही है उसमें क्या खामियां हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं, ताकि उनकी कमियों को दूर करके अच्छी चीज़ें हम अपने आ, बच्चों को, अपने आने वाली पीढ़ियों को सिखा सकें। डीसोशलाइजेशन, असामाजिकरण। तो डीसोशलाइजेशन का मतलब है कि जैसे हमने बताया कि बैंकिंग सिस्टम की जो भी सिस्टम चीज़ें चली आ रही हैं, जो भी परंपरागत चीज़ें चली आ रही हैं, उनको ख़त्म कर देना। डीसोशलाइजेशन का मतलब है असामाजिकरण की जो भी ट्रेडिशन है, जो भी नॉर्म्स जो चले आ रहे हैं, जो भी रीतियाँ चली आ रही हैं, जो रिवाज चले आ रहे हैं और शिक्षा के, उसको ख़त्म करना। और इसके बाद एक नया आता है रीसोशलाइजेशन, और नई चीज़ों को, अच्छी चीज़ों को आ, शामिल करके और उसके हिसाब से बच्चों का समाजीकरण और सोशलाइजेशन करना। तो इन्होंने डिसोशलाइजेशन मतलब जो परंपरागत चीज़ें आ रही हैं उसको ख़त्म करने की बात की और नई चीज़ों को अपनाने की बात की। तो जो परंपरागत शिक्षा की प्रणाली थी जिसको इन्होंने बैंकिंग सिस्टम इन एजुकेशन के नाम से जाना, उसको ख़त्म करना और नई चीज़ों को शामिल करना, नए मेथड्स को, नई टेक्निक को शामिल करना। सेल्फ एजुकेशन, स्व शिक्षा की इन्होंने बात की। टू रेज द अवेयरनेस, ज्ञान में वृद्धि करना। टू क्रिएट डायलॉग, संवाद का निर्माण करना, कि संवाद के द्वारा बच्चे और शिक्षक के क्लासरूम में जितना ज़्यादा संवाद होगा उतना ज़्यादा बच्चों को सीखने को मिलेगा, जानने को मिलेगा, उनके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। तो संवाद के माध्यम से जो भी चीज़ सीखते हैं बहुत अच्छे तरीके से सीखा जा सकता है और हर तरह का हेजिटेशन ख़त्म किया जा सकता है और बच्चे जो हैं वो अपने ज्ञान का निर्माण खुद संवाद के माध्यम से कर सकते हैं। टू ह्यूमनाइज इंडिविजुअल, व्यक्तियों का मानवीकरण या मानव को मानव बनाना, aims of education. Critical evaluation, आलोचनात्मक मूल्यांकन करना।
तो एम्स ऑफ एजुकेशन इन्होंने बताए। इसके बाद अगर हम बात करते हैं करिकुलम, पाठ्यक्रम किस तरह का बताया कि the curriculum should be related to lives of the people, कि जो भी करिकुलम है वो पीपल के जो लोग हैं, आम लोग हैं, उनके uh, uh, उनके लाइवलीहुड से, उनके रोजाना की जो जीवन है उससे संबंधित होना चाहिए। uh, क्योंकि अगर पाठ्यक्रम लोगों के जीवन से संबंधित होगा तो जब बच्चा है उस पाठ्यक्रम को खुद के जीवन से रिलेट कर पाएगा और उसको सीखने की कोशिश करेगा। Be based on the student experience, विद्यार्थियों के अनुभव पर आधारित होना चाहिए। अब विद्यार्थियों के अनुभव के आधार अनुभव पर आधारित होने का मतलब है कि अगर बच्चा स्कूल में जो सीखने को आता है, मान लो बच्चा अगर पेड़ के बारे में सीखता है तो जो पेड़ है ये ऐसा नहीं कि उसके बारे में वो बच्चा स्कूल में आके जान रहा है, जब वो पैदा हुआ धीरे धीरे अपने आसपास चलने लगा तो उसने पेड़ पौधों को देखा, उसके बारे में बचपन से इसको पता है। इसी तरह से पानी के बारे में, नदी के बारे में, जंगल के बारे में, इन चीज़ों के बारे में बच्चे ने स्कूल में आने से पहले अनुभव कर रखा है। तो पाठ्यक्रम ऐसा हो जो बच्चे के अनुभव पर आधारित होना चाहिए। प्रॉब्लम बेस्ड करिकुलम की समस्या आधारित पाठ्यक्रम होना चाहिए। ऐसा पाठ्यक्रम होना चाहिए जिसमें क्यूरियोसिटी हो। आजकल हम जो एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम देखते हैं, हमेशा आप कोई बुक एनसीईआरटी की अगर आप निकाल के देखते हैं, खोल के देखते हैं, तो उसमें हमेशा पाठ स्टार्ट होने से पहले कुछ प्रश्न होते हैं और प्रश्न से पाठ का आरंभ किया जाता है और पूरे पाठ को पढ़कर उन प्रश्नों का उत्तर मिलता है। तो इसी तरह से जो करिकुलम होना चाहिए, समस्या आधारित पाठ्यक्रम होना चाहिए, प्रॉब्लम बेस्ड करिकुलम होना चाहिए, डेमोक्रेटिक करिकुलम होना चाहिए, लोकतांत्रिक पाठ्यक्रम होना चाहिए जिसमें सभी को समान महत्व दिया जाए, जिसमें हम कह सकते हैं कि डाइवर्सिटी होनी चाहिए, विविधता होनी चाहिए, किसी एक पक्ष को फोकस ना किया जाए बल्कि सभी पक्षों को इसमें शामिल किया जाए। इसके बाद टीचिंग मेथड्स की बात करते हैं तो इन्होंने डायलॉग मेथड्स की बात की, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड की बात की, क्रिटिकल थिंकिंग की बात की और डेमोक्रेटिक मेथड्स, लोकतांत्रिक विधियाँ, इन अलग-अलग जो टीचिंग जो मेथड्स है, शिक्षण विधियों थी, उनकी इन्होंने बात की कि इनके माध्यम से बच्चों को पढ़ाया जाना चाहिए। इसके बाद लर्निंग एनवायरनमेंट कैसा हो, अधिगम वातावरण कैसा होना चाहिए, तो पार्टिसिपेटरी हो जहाँ पे विद्यार्थियों की पूर्ण भागीदारी हो, संवाद परक हो जहाँ पर एक अच्छा संवाद हो टीचर और बच्चों के बीच में, डेमोक्रेटिक हो जहाँ पे बच्चों को स्वतंत्रता दी जाए सीखने की, समानता हो वहाँ पे, भाई हम भाईचारा हो, एक सौहार्दपूर्ण वातावरण हो क्लास का, एक्टिविस्ट क्रियात्मक हो कि बच्चों को क्रिया के द्वारा करके सीखने के अवसर प्रदान किए जाएं, अफेक्टिव प्रभावशाली हो, तो इस तरह का लर्निंग एनवायरनमेंट क्लास में होना चाहिए। और ये सिर्फ इनकी फिलोसफी जो ये कुछ पॉइंट्स हैं बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हैं। आप सब भी अगर स्कूल में जाना, जब आप एज ए टीचर स्कूल में जाना, तो आप अगर ये जो सिक्स जो इन्होंने फाइव पॉइंट्स बताए हैं इनको अगर क्लासरूम में जाने से पहले अगर आप इन एक एक पॉइंट को अगर अपने दिमाग में रखकर अगर आप जाओगे तो आपकी शिक्षण, आपकी जो टीचिंग लर्निंग जो क्लासरूम में जो हम बात करते हैं वो बहुत ही एक सकारात्मक होगा और आप अपने शिक्षण को और ज़्यादा प्रभावशाली बना सकते हो। लेकिन उसके लिए आ, आपको इन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो बातें हैं सिर्फ मार्क्स के लिए नहीं है, ये आपके अपने आगे की जो लाइफ है उसमें आपको बहुत ज़्यादा आपको ये काम आएंगे। उसके बाद हम टीचर की बात करते हैं तो प्रॉब्लम पोजर हो टीचर। पाउलो फ्रेरी का मानना था कि टीचर ऐसा हो जो अपना रटा रटाया ज्ञान बच्चों को ना देकर बल्कि बच्चों के सामने एक समस्या प्रस्तुत करे और बच्चा उसका समाधान खुद के प्रयासों से करने का प्रयास करे। Encourage student to ask their question, कि विद्यार्थियों का एनकरेज करना, उनको प्रोत्साहित करना, उत्साहित करना ताकि बच्चा अपने प्रश्नों को खुशी खुशी पूछे और अपने जो डाउट्स हैं उसको क्लियर करे। फिर टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप की बात की तो कैसा विद्यार्थी शिक्षक संबंध की रिलेशन ऑफ इक्वल, बराबरी का रिश्ता हो, कोई छोटा बड़ा ना हो कक्षा में। Both must respect and trust each other, दोनों ही एक दूसरे का सम्मान और एक दूसरे पर विश्वास करें। फिर हम banking criticise banking concept of education, जैसे हमने बैंकिंग शिक्षा की बैंकिंग अवधारणा की बात की थी, तो क्या होता है बैंकिंग अवधारणा, meaning of bankingconceptofeducation. It is a traditional approach in which teachers store information in the mind of student as like we store money in the bank. कि बैंकिंग शिक्षा का अर्थ है कि एक परंपरा पारंपरिक दृष्टिकोण है जिसमें शिक्षक जो विद्यार्थियों के दिमाग में जानकारी संग्रहित करता है। जिस तरह से आम इंसान बैंक में पैसा जमा करते हैं तो उसी तरह से जो शिक्षक का अपना ज्ञान होता है वो बच्चों के दिमाग में जमा करता है। लेकिन Paulo Freire criticise this method की पाउलो फ्रेरे ने इस पद्धति की आलोचना की क्योंकि इसमें विद्यार्थियों की कोई भूमिका बिल्कुल ना के बराबर है, वो सिर्फ रट रहा है, उसको सीखने को इतना नहीं मिल रहा। He said uh, that the banking system reduces the creative power of the child, कि उन्होंने कहा कि बैंकिंग प्रणाली बच्चों की रचनात्मक शक्ति को कम करती है। It uh, it negates uh, education and knowledge as process of inquiry. यह जांच की प्रक्रिया के रूप में शिक्षा और ज्ञान को नकारता है। It neglects education and knowledge as a process of inquiry. कि ये uh, जैसे हम फिर इन्होंने ये बात की कि इसमें बच्चों का कोई रोल होता ही नहीं है, ये शिक्षा और ज्ञान को नकारता है बिल्कुल। Paulo said that child must learn to activities and self experience, कि उन्होंने कहा बच्चों को गतिविधियों और आत्म अनुभव के माध्यम से सीखना चाहिए।
Characteristics of banking education, the teacher teaches and the student are taught की सिर्फ इसमें क्या है कि सिर्फ शिक्षक पढ़ाता है और बच्चा पढ़ता है। The teachers know everything and student know nothing कि शिक्षक सब कुछ जानता है लेकिन विद्यार्थी कुछ भी नहीं जानता। The teacher thinks and the student are taught about कि सोचने का काम भी शिक्षक का होता है, शिक्षक सोचता है और जो बच्चों को और जो सोचता है वो बच्चों को बताता है, तो इसमें सोचने का भी अधिकार शिक्षक का ही होता है। The teacher talks and the student listen, शिक्षक बात करता है, विद्यार्थी सुनता है। The teacher chooses the program content and the student adopted कि शिक्षण सामग्री का चयन भी शिक्षक अपनी पसंद से करता है और विद्यार्थी से अपनाते हैं। तो ये bankingconceptofeducation है जो हमने पढ़ा। और उसके बाद जो पाउलो फ्रेरे ने एक नया जो कंसेप्ट दिया, एक नई जो चीज़ दी, उसको क्या कहा गया, प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन, समस्या आधारित शिक्षा, जिसमें Freire has introduced the new terminology of problem posing education. Freire ने शिक्षा ने समस्या समाधान शिक्षा की एक नई शब्दावली पेश की। अब इसमें क्या था, teachers give problems in the classroom to student in the form of question, कि शिक्षक कक्षा में समस्याओं को प्रश्नों के रूप में विद्यार्थियों को देते हैं। Student and teacher both try to find out the solution to that particular problem, कि विद्यार्थी और शिक्षक दोनों उस विशेष समस्या के समाधान का पता लगाने की कोशिश करते हैं। तो इसमें मिलकर प्रयास किया जा रहा है। It is based on the principle that student learn better when they create knowledge on their own, कि यह इस सिद्धांत पर आधारित है कि विद्यार्थी बेहतर तरीके से तब सीखते हैं जब वह स्वयं ज्ञान का सृजन करते हैं। This method helps in the development of critical thinking in learner, कि यह विधि शिक्षार्थियों में महत्वपूर्ण सोच के विकास में मदद करती है। कंट्रीब्यूशन इन एजुकेशन हम देखते हैं कि पाउलो फ्रेरे थे, इनका शिक्षा में क्या योगदान है। तो इनका योगदान जो है education as a transformer of society, कि इन्होंने समाज की परिवर्तनकारी शिक्षा की बात की कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो समाज में परिवर्तन लाए, जो निचले तबके के लोगों को भी आगे बढ़ाए। तो इन्होंने education as a transformer of society, समाज की परिवर्तनकारी शिक्षा की बात की कि शिक्षा इस तरह से होनी चाहिए समाज में परिवर्तन लाए। एम्फेसिस ऑन डायलॉग, संवाद पर इन्होंने कक्षा क्लासरूम में संवाद पर डायलॉग पे इन्होंने फोकस किया है। criticalpedagogy, आलोचनात्मक शिक्षण की इन्होंने बात की है कि आ, इनको आलोचनात्मक शिक्षण का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ criticalpedagogy, की अगर हम पेडागोजी शिक्षा शास्त्र की बात करते हैं तो इसमें क्रिटिसाइज होना, क्रिटिसिज्म होना जरूरी है ताकि इनकी खामियों को दूर कर कर इसमें अच्छी चीज़ों को शामिल किया जा सके। स्टूडेंट्स एम्पावरमेंट, इन्होंने विद्यार्थियों के सशक्तिकरण की बात की है कि कक्षा में विद्यार्थियों का भी पूरी भूमिका होनी चाहिए, उनका भी पार्टिसिपेशन होना चाहिए, उनकी भी पसंद नापसंद को ध्यान दिया जाना चाहिए।
तो और उनको अपने नॉलेज खुद से क्रिएट करने का भी अधिकार दिया जाना चाहिए। एक्सपीरियंस बेस्ड लर्निंग, अनुभव अनुभव आधारित अधिगम की इन्होंने बात की। और उसके बाद स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप, विद्यार्थी अध्यापक, एक अच्छे विद्यार्थी अध्यापक संबंध की इन्होंने बात की। प्रोग्रेसिव एजुकेटर, प्रगतिशील शिक्षक की बात की कि ऐसा शिक्षक होना चाहिए जो परंपरागत तरीकों से ना सिखाकर नए तरीकों से बच्चों को सिखाए और बच्चों इस तरह से सिखाए कि बच्चे का पूरा ही उसका पार्टिसिपेशन क्लास में हो, बच्चे की समस्याओं, बच्चों के सामने समस्याओं को रखे और बच्चों को पूरा अवसर दे कि बच्चा उस समस्या को खुद से सॉल्व करे। समय के हिसाब से अपने शिक्षण विधियों में भी परिवर्तन लाए। तो इस तरह के टीचर को टीचर होने चाहिए। तो इन्होंने प्रोग्रेसिव एजुकेटर की बात की, प्रगतिशील शिक्षक की बात की। डेमोक्रेटिक एजुकेशन, लोकतांत्रिक शिक्षा की उन्होंने बात की कि एजुकेशन में डेमोक्रेसी होनी चाहिए, डेमोक्रेटिक एजुकेशन होना चाहिए जहाँ पर आ, सबको समान माना जाए, सबको स्वतंत्रता समानता आ, का पूरा अवसर दिया जाए। अगेंस्ट बैंकिंग एजुकेशन, बैंकिंग शिक्षा के बिल्कुल ही वो खिलाफ थे। Liberty and equality in education, शिक्षा में स्वतंत्रता और समानता की वो बात करते थे। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में आ, क्लास इतना ही। हमने पाउलो फ्रेरे के बारे में पढ़ा जो एक ब्राज़ीलियन philosopher थे और उन्होंने एजुकेशन बात की कि एजुकेशन किस तरह से होनी चाहिए और पुराने जो तरीके थे उसको उन्होंने हटाकर नए तरीकों की बात की, प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन की उन्होंने बात की। उन्होंने बैंकिंग सिस्टम इन एजुकेशन इसको क्रिटिसाइज़ किया। तो इनकी फ़िलासफ़ी में हमें काफ़ी कुछ अच्छी चीज़ें सीखने को मिली और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना ताकि पाउलो फ्रेरे के बारे में, इनके दर्शन के बारे में सबको पता चल सके। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।